दोस्तों, मेरे YouTube channel Monika cutting and stitching पर आपका स्वागत है। मैं आज आपको ब्लाउज़ के गले की डिज़ाइन की Cutting और Stitching आपके साथ शेयर करूंगी। मैंने 10 इंच की चौड़ाई ली है, लंबाई मैंने ली है साढ़े चौदह इंच की और आर्म होल के लिए लिया है मैंने छः इंच, शोल्डर लिए है मैंने साढ़े पाँच और गला लिया है दो इंच। तो इस तरीके से मैंने ग्यारह इंच का गला लिया है, फुल लंबाई जितनी आपको चाहिए गले की लंबाई उतनी आप ले सकते हो। मैंने ग्यारह इंच लिया है। इस तरीके से मैंने अस्तर को और कपड़े को कट कर लिया है। इस तरीके से हम कपड़े को रखेंगे और एक जैसा रखकर हमें गोलाई में एक सिलाई लगानी है। एक जैसे कपड़े को रखकर हमें सिलाई लगा लेना है पूरे में। तो ये इस तरीके से मैंने सिलाई लगा ली है। कपड़े का मार्जिन मैंने ज़्यादा रखा है, मैं थोड़ा ज़्यादा ही रखती हूँ। तो इस तरीके से मैंने सिलाई लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद में हम बचे हुए कपड़े को कट कर लेंगे। कट करने के बाद में इसे फोल्ड करके ऊपर से एक सिलाई लगाएंगे। फोल्ड करने के बाद तो इस तरीके से मैंने फोल्ड करने के बाद कपड़े पर एक जैसी सिलाई लगाई है। कपड़े को थोड़ा खींच के हमें सिलाई लगाना है। इस तरीके से हम सिलाई लगा देंगे कपड़े पर। और सिलाई लगाने के बाद में हम चारों तरफ से कपड़े को जॉइंट कर देंगे। अस्तर के फैब्रिक को और मेन फैब्रिक को हम इस तरीके से जॉइंट कर देंगे। इस तरीके से हमने सिलाई लगा ली है पूरे कपड़े पर। और सिलाई लगाने के बाद में हम लेस अटैच करेंगे। तो मैंने दो तरह की लेस ली है, एक पतली वाली जो हम डोरी भी लगा सकते हैं उस तरीके से मैंने लेस ली है, और एक थोड़ी सी मोटी साइज की मैंने लेस ली है। तो पहले पतली वाली लेस को हम पास-पास में जॉइंट कर देंगे। इस तरीके से हमें सिलाई लगा देना है पूरे गले में। और सिलाई लगाने के बाद में अब हम थोड़ी सी मोटी वाली लेस अटैच करेंगे। तो थोड़ी सी एक इंच पर हम सिलाई लगाएंगे लेस पर।
दोनों लेसों को हमें इसी तरीके से लगा लेना है। ये बहुत सुंदर लगता है गला। अगर इस तरीके से सिंपल आप लेस लगाकर भी अगर गला तैयार करोगे तो गला पीछे से बहुत अच्छा लगता है। अब हम इसमें तितली बनाएंगे। तो तितली के लिए हमें चौखट कपड़ा लेना है। तो साढ़े छः इंच पे मैंने एक तरफ से निशान लगाया है और साढ़े पाँच इंच पर एक तरफ से, दोनों तरफ से हमें इसी तरीके से कपड़े को कट कर लेना है चारों ओर से। और कपड़े को कट करने के बाद में एक जैसा कपड़े को रखना है हमें। तो इस तरीके से मैंने कपड़े को कट कर लिया है। कपड़े को कट करने के बाद में हम फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद में हम एक सिलाई लगा देंगे और बीच में हमें थोड़ी सी सिलाई रोकनी है और फिर सिलाई लगानी है। पूरी सीधी सीधी सिलाई नहीं लगानी है, थोड़ी सी हमें बीच में जगह रखनी है। हमें इसको सीधी साइड करने के लिए हमें रखना है और इस सिलाई को हम बीच सेंटर में रखने के बाद में दोनों तरफ हमें एक एक सिलाई लगा देना है। और सिलाई लगाने के बाद में हम इसको कपड़े को सीधा कर लेंगे। दोनों तरफ सिलाई लगाने के बाद में कपड़े को हमें सीधा कर लेना है। ये इस तरीके से तैयार हुई है। ये बीच में हमने जो जगह रखी थी वहाँ से हमें इसको उल्टा सीधा कर लेना है। ये इस तरीके से हमें सीधा किया है कपड़े को। और सीधा करने के बाद में एक धागा लेना है और धागे से हमें इसको बीच में एक सर डाल देना है। इसी तरीके से हमें सर डालना है। और सर डालने के बाद में ये कुछ इस तरीके से हो जाएगी। और यहाँ पे आप बड़ा मोती भी लगा सकते हो, बड़ा बटन भी लगा सकते हो और मोती बड़ा छोटा आपके हिसाब से आप लगा सकते हो। मैंने दो मोती लगाए हैं इसमें। और साड़ी के कलर का भी आप लगा सकते हो। बहुत सुंदर लगती है ये डिज़ाइन बनने के बाद में, पीछे से गला बहुत सुंदर लगता है। तो इस तरीके से हमें धागे की मदद से दोनों मोती लगा लिए हैं। और मोती लगाने के बाद में अब हम इसको बीच सेंटर में इसको इसी तरीके से धागे से जॉइंट कर देंगे। ये इस तरीके से हमें लगा देना है इसको। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर टिक कीजिए और प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी।